Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम ग्लास बॉटल में फेविक्रिल के ग्लास कलर्स का यूज़ करने वाले हैं। तो हम देख लेते हैं कौन से कलर्स हैं। तो कुछ इस तरीके के फेविक्रिल के ग्लास कलर्स आते हैं, 10 शेड्स होते हैं इसमें और इसकी MRP आ जाती है 110 रुपीज़। इसमें इस तरीके के कलर्स अवेलेबल होते हैं। उसी तरीके से इसमें छोटा बॉक्स आ जाता है, ये आ जाता है 6 शेड्स का, जिसकी MRP आ जाती है 85 रुपीज़ और इसमें हमें 6 शेड्स मिलते हैं। कुछ इस तरीके के कलर्स इसमें अवेलेबल होते हैं। साथ ही इसमें हमें मिलता है एक 3D outliner. ये इस तरीके से ब्लैक कलर का आउटलाइनर होता है। तो ये आउटलाइनर दोनों ही पैकेट में अवेलेबल होते हैं, 10 शेड्स और 6 शेड्स में। और कुछ इस तरीके की ग्लास कलर्स की बॉटल्स होती हैं, इसे आप लोकल स्टेशनरी शॉप से भी बाय कर सकते हैं या फिर मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से भी बाय कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से जो ब्लैक लाइनर हमें अवेलेबल होते हैं इन पैकेट में, वो किस तरीके की ट्यूब होती है। तो देखिए कुछ इस तरीके की ये ट्यूब आती है ब्लैक लाइनर की, जिसे हम यूज़ करते हैं ग्लास कलर्स के लिए। चाहे आप बॉटल में यूज़ कर लीजिए, चाहे आप किसी ग्लास मिरर में यूज़ कर लीजिए या OHP sheet में इसको यूज़ कर लीजिए। तो कुछ इस तरीके की आती है और साथ में हमें एक कैप मिलती है अलग से, जिससे हमें हेल्प मिलती है 3D liner बनाने में। तो कुछ इस तरीके से आप इस कैप को लगा सकते हैं और अपने इस तरीके से बॉटल में यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं इस 3D outliner का यूज़ नहीं करने वाला हूँ, मैं करूँगा कुछ अलग 3D outliners का यूज़। कुछ इस तरीके की देखिए मल्टी कलर्स में 3D outliners आती हैं फेविक्रिल की। ये पर बॉटल 25 रुपीज़ की होती है। तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से इसको बाय कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके की ये बॉटल्स आ जाती हैं, 25 रुपीज़ की इसकी MRP आ जाती है, जिसको आप लोकल मार्केट से भी बाय कर सकते हैं। तो ये ग्लिटर में भी आती है, नॉन ग्लिटर में भी आती हैं। तो इन्हीं का ही मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यूज़ करूँगा इसमें डार्क ग्रे कलर का। कुछ इस तरीके की देखिए ट्यूब आती है डार्क ग्रे की। तो ये डार्क ग्रे की जो हम यूज़ करते हैं, होती तो ये डार्क ग्रे है, लेकिन जब ये ड्राई हो जाती है तो ये ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो जाती है। तो मैं इसी का ही यूज़ करने वाला हूँ और ये काफ़ी इजी होती है। जैसे हम ट्यूब का यूज़ करते हैं तो उसमें थोड़ा सा आपका हैंड शेक होता है, और वही अगर हम इन 3D liners का यूज़ करेंगे तो इसमें शेकिंग नहीं होती है बिल्कुल भी। आप बिल्कुल अच्छे से आप इसका 3D liner का यूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो मैं बना रहा हूँ इसमें ब्लॉक्स, उसके बाद हम इसमें ग्लास कलर्स को फिल करेंगे। तो कुछ इस तरीके से आप पहले डिज़ाइन बना लीजिए।
देखिए चारों तरफ से 3D liner का वर्क कंप्लीट हो चुका है। अब हमें करना है इसमें ग्लास कलर्स। तो इसमें हम ग्लास कलर्स का यूज़ करते हैं। मैं ले रहा हूँ एक रेड कलर, इसको अच्छे से इसमें हमें फिल कर देना है। हर एक ब्लॉक में हम अलग अलग कलर्स का यूज़ करेंगे, तो इसमें मैं ज़्यादा कलर्स का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, कुछ ही इसमें सेलेक्टेड कलर्स हैं, उन्हीं को ही हम रिपीट करेंगे अलग अलग ब्लॉक्स में। तो कुछ इस तरीके से आप इसको फिल कर लीजिए। तो देखिए फ्रंट में हमने ग्लास कलर्स को फिल कर लिया है। अब इसके 30 मिनट्स तक हम ड्राई होने देंगे, उसके बाद ही इसे टर्न करके हम साइड में ग्लास कलर्स को फिल करेंगे, क्योंकि ये ड्राई होना ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए कुछ इस तरीके से मैंने तीनों तरफ से तो कर लिया है, अब एक वन साइडेड रह गया है। जब ये प्रॉपरली ड्राई हो चुका है साइड से, तब मैं इसको फ्लिप करके अब फिर से बैक साइड में इसका कलर फिल कर रहा हूँ।